रीवा और सीधी जिले सहित विंध्य के विकास के लिए प्रदेश के उप मुख्यमंत्री rajendra shukla वर्षों से निरंतर प्रयासरत हैं। रीवा से सीधी फोर लेन के साथ साथ मोहनिया घाटी में राष्ट्रीय स्तर के सुरंग का निर्माण कराकर रीवा और सीधी की दूरियां कम करने का अनुकरणीय प्रयास किया जा चुका है। अब रीवा से शहडोल मार्ग में पड़ने वाली छुहिया घाटी में सुरंग की जल्द ही सौगात मिलने वाली है। डिप्टी सी एम के निरंतर प्रयास के कारण छुहिया घाटी में सुरंग निर्माण का डी पी आर तैयार हो चुका है एवं शासन स्तर पर टेंडर की प्रक्रिया प्रारंभ कर दी गई है। दो हज़ार चौबीस से ही सुरंग के निर्माण का कार्य प्रारंभ हो जाएगा। छुहिया घाटी में सुरंग की स्वीकृति की खबर सुनकर सीधी, सतना एवं शहडोल जिले की आम जनता में खुशी की लहर दौड़ गई है। इतना ही नहीं, रीवा से शहडोल तक फोर लेन सड़क के निर्माण की भी प्रक्रिया प्रारंभ हो गई है। छुहिया घाटी में सुरंग बनने के बाद सीधी जिले के बघवार, रामपुर अंचल के सैकड़ों गांव एवं सतना जिले के हिनौती, कंधवारी, मनकेसर अंचल के पचास से ज्यादा गांव के लोगों को सीधा लाभ मिलेगा। अभी जहां बघवार, भरतपुर से रीवा पहुंचने में एक से डेढ़ घंटे का समय लगता है, सुरंग बनने के बाद आधे घंटे में लोग रीवा पहुंच जाएंगे। सुरंग बनने के बाद जहां एक ओर स्थानीय व्यापार को बढ़ावा मिलेगा, वहीं पर्यटन क्षेत्र की राह आसान हो जाएगी। रीवा से लोग एक घंटे में परसिली एवं संजय टाइगर रिजर्व, बाण सागर, देवलोंद बांध पहुंच जाएंगे। छुहिया घाटी में टनल का निर्माण हो जाने के बाद पर्यटन सुविधाओं का विस्तार समूचे विंध्य क्षेत्र में होगा। हम आपको बता दें कि रीवा शहडोल एवं सीधी रीवा सतना मार्ग में स्थित छुहिया घाटी में कठिन मोड़ एवं चढ़ाई के चलते वाहनों की आवाजाही में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। सड़क हादसे भी इसी वजह से छुहिया घाटी में होते रहते हैं। छुहिया घाटी में फोर लेन टनल का निर्माण हो जाने के बाद वाहनों को कम समय में छुहिया घाटी को क्रॉस करने में मदद मिलेगी। वहीं डिप्टी सी एम rajendra shukla ने बताया कि छुहिया घाटी में सुरंग के निर्माण के लिए टेंडर जल्द ही बुलाया जाएगा और अतिशीघ्र सुरंग का निर्माण कार्य करने का प्रयास किया जाएगा। उन्होंने बताया कि छुहिया घाटी में सुरंग बनने के बाद जहां एक ओर सीधी शहडोल के लोगों को रीवा पहुंचने में बहुत कम समय लगेगा, वहीं सीधी शहडोल उमरिया के पर्यटन स्थल का विकास होगा।